नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है 121 नए कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं और तीन लोगों की कोरोना से जो है मौत हुई है। तो कहाँ से ये 121 नए मामले आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी तीन और लोगों की कोरोना से मौत, आईजीएमसी में यूरोलॉजी विभाग के हेड को हेड भी संक्रमित। तो हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को कोरोना संक्रमण से जो है तीन और लोगों की मौत हो गई है। प्रदेश में अब तक इकतालीस लोग जो है कोरोना से जान गंवा चुके हैं। शिमला के आईजीएमसी अस्पताल में मंगलवार को एक महिला मरीज की मौत हुई है। शिमला के लक्कड़ बाजार की बतालीस महिला बतालीस वर्षीय महिला जो है कोरोना पॉजिटिव को बुखार और सांस की दिक्कत के कारण सोमवार को आईजीएमसी में दाखिल किया गया था। मंगलवार को महिला ने दम तोड़ दिया। बद्दी के हिलव्यू में कोरोना से सैंतीस वर्षीय व्यक्ति की मौत हुई है। इसे रात को सीने के में दर्द और खांसी की शिकायत होने पर काठा चिकित्सालय लाया गया था, जहां मंगलवार शाम को उसने दम तोड़ दिया। कोविड नाइन्टीन के बीबीएन प्रभारी डॉक्टर गगनदीप ने इसकी पुष्टि की है। नालागढ़ की 35 वर्षीय महिला को उपचार के लिए एएमयू रेफर किया गया था। यहां चिकित्सकों ने महिला को मृत घोषित कर दिया। मौत के बाद महिला की कोरोना रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एन के गुप्ता ने जो है इसकी पुष्टि की है। हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को जो है 121 कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं, जिसमें सिरमौर में चौंतीस, बिलासपुर में चौबीस, ऊना में पंद्रह, शिमला में चौदह, हमीरपुर में आठ, सोलन में चार और कांगड़ा में सोलह, चंबा में दो और कुल्लू के आनी में एक कोरोना पॉजिटिव मामला आया है। शिमला की आईजीएमसी अस्पताल के यूरोलॉजी विभाग के अध्यक्ष भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। बुखार जैसी समस्या होने के बाद उन्हें कोविड सैंपल के लिए जांच कोविड सैंपल जो है जांच के लिए दिया था। इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। विभाग अध्यक्ष के पॉजिटिव आने के बाद अस्पताल में दहशत का माहौल था माहौल है। अस्पताल की क्वारंटीन कमेटी ने मंगलवार शाम को भी बैठक भी की। बैठक में डॉक्टर के संपर्क में आए लोगों की ट्रेसिंग कर उन्हें क्वारंटीन संबंधी प्रक्रिया शुरू करने को कहा। बताया जा रहा है कि यह डॉक्टर कुछ दिन पहले लुधियाना में एग्ज़ाम देने गए थे, शायद यहीं वह किसी पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आए होंगे। इसके अलावा कोरोना संदिग्ध वार्ड में मंगलवार देर शाम तक दो, फ्लू ओपीडी में एक और रामपुर से चार नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। मुख्य चिकित्सा अधिकारी शिमला सुरेखा चोपड़ा ने जो है बताया कि इसकी पुष्टि की है। वहीं रुलदू भट्टा में एक परिवार का एक सदस्य पॉजिटिव आने के बाद मंगलवार को जिला प्रशासन ने एहतियातन तौर पर भवनों को सील कर दिया है। सोलन में एक और एक महिला और नालागढ़ में दो लोग जो है कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इनका ट्रूनेट मशीन से टेस्ट हुआ है। वहीं सीआरआई कसौली से दो लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर एन के गुप्ता ने बताया कि पॉजिटिव आए लोगों में एक महिला सोलन में इलाज के लिए आई थी, जिसका ऑपरेशन करवाने के बाद इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं नालागढ़ में एक महिला संक्रमित पाई गई है। महिला को कोविड केयर सेंटर जो है शिफ्ट कर दिया है। तो इस प्रकार 121 नए मामले और एक दिन में तीन लोगों की कोरोना से जो है मौत हुई है। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।